सो गाइस, PAN card में करेक्शन करने के लिए आप लोगों को tax information network of income tax department, जो कि आप लोगों को टॉप में देखने को मिल रहा होगा, इस पर आप लोगों को आना होगा इस वाले वेबसाइट में। इसका लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो इस video को देखने के बाद, कंप्लीट प्रोसेस जानने के बाद किस प्रकार से आप लोगों को करेक्शन करना है, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करना है और आप इसी पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। और जिस प्रकार से video में बताया गया है कि आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप करेक्शन करना है अपने pan card में, तो उसी प्रकार से आप लोगों को इसमें करना होगा। ओके, सो यहाँ पे आप जैसे ही इस वेबसाइट पे आएंगे तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा एप्लीकेशन टाइप, इस पर आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद इसमें तीन ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिलेंगे, new PAN card Indian citizen, new PAN card foreign citizen. ये दोनों ऑप्शन आप लोगों को टच नहीं करना है। नीचे एक ऑप्शन है चेंजेस और correction in existing PAN data, इस पर आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। देन आप लोगों को नीचे कैटेगरी का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोगों को सबसे ऊपर में एक इंडिविजुअल का सेक्शन देखने को मिल रहा होगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। इसके बाद जस्ट नीचे गाइस आप लोगों को अप्लीकेंट इंफॉर्मेशन भरना होगा, मतलब कि जिसका भी pan card में करेक्शन किया जा रहा है उसका डिटेल यहाँ पे मांगा जा रहा है। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे टाइटल सिलेक्ट करना होगा, जैसे कि श्री, श्रीमती या कुमारी, आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। देन यहाँ पे आप लोगों को लास्ट नेम इंटर करना होगा जो कि सर नेम होता है। इसके बाद फर्स्ट नेम यहाँ पे इंटर करना होगा, अगर आपके pan card में या फिर आपके नेम में कोई मिडिल नेम है तो आप लोगों को यहाँ पे इंटर करना है। देन यहाँ पे Date of birth यहाँ पे इंटर करना होगा। जैसे ही आप Date of birth वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को एक कैलेंडर देखने को मिलेगा। इस कैलेंडर को आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले ईयर सिलेक्ट करना है यहाँ से, ठीक है। आप लोग अपना बर्थ ईयर सिलेक्ट करेंगे यहाँ से। इसके बाद आप लोग जो है यहाँ पे अपना मंथ चूज़ करेंगे। देन यहाँ पे आप लोगों को डेट चूज़ कर लेना है, सेम इसी प्रकार से मैंने एग्जाम्पल के लिए आप लोगों को बता दिया है। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा ईमेल आईडी डालने का ऑप्शन, तो ईमेल आईडी आप लोगों को यहाँ पे इंटर करना होगा, मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करना है। देन नीचे आप लोगों से पूछा जा रहा है कि क्या आप भारतीय नागरिक हैं, तो आप लोगों को यहाँ पे यस कर देना है। इसके बाद नीचे आप लोगों को पेन नंबर इंटर करना है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे सिंपली एक टिक कर देना है। देन यहाँ पे आप लोगों को एक कैप्चा देखने को मिल रहा होगा, इसे आप लोगों को एज इट इज़ यहाँ पे पेस्ट कर देना है। देन सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आप लोगों को नेक्स्ट पेज में कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा। यहाँ पे बेसिकली थैंक यू कहा जा रहा है कि आप पेन एप्लीकेशन सर्विस को इस्तेमाल कर रहे हैं और आप जो है यहाँ पे जो करेक्शन का रिक्वेस्ट डाले हैं वो सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है विथ ए टोकन नंबर। आप लोगों को यहाँ पे एक टोकन नंबर देखने को मिल रहा होगा जिसे मैंने ब्लर कर दिया है, लेकिन आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपका टोकन नंबर। हालांकि ये टोकन नंबर जो है ये 30 डेज तक वैलिड रहेगा। आप इस टोकन नंबर के थ्रू अपना पेन करेक्शन है वो 30 डे तक आप कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कहा गया है कि आगे आप लोगों को और भी फॉर्म भरना है। नीचे आप लोगों को एक बटन देखने को मिल रहा होगा continue with PAN application form, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें आप लोगों को अपना पर्सनल डिटेल भरना होगा, उससे पहले आप लोगों को यहाँ पे एक सेव ड्राफ्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। इसके ऊपर आप लोगों को सिंपली क्लिक करके आपने अभी तक जो भी फॉर्म भरा है उसे सेव कर लेना है आप लोगों को, तो यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सेव ड्राफ्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आप लोगों को नीचे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा your detail are successfully saved. इसका मतलब ये है कि अभी तक आप लोगों ने फर्स्ट में जो फॉर्म भरा है उसमें जो भी डिटेल भरा है वो सेव कर लिया गया है। अगर आपका पेज जो है एरर हो जाता है, अगर आप जो है किसी कारण से अभी फॉर्म नहीं भरेंगे, आप बाद में भरना चाहेंगे तो आप यहीं से कंटिन्यू कर पाएंगे। ओके, तो यहाँ आप लोगों को चार स्टेप्स में इस फॉर्म को भरना होगा। सबसे पहले गाइडलाइन था जिसे हमने भर लिया है। इसके बाद यहाँ पे पर्सनल डिटेल आप लोगों को भरना है, then contact and other details भरना है, देन डॉक्यूमेंट आप लोगों को अपलोड करने होंगे। सो, यहाँ पे इस पेज में आप लोगों को पर्सनल डिटेल भरना है और यहाँ पे सबसे पहले पूछा जा रहा है how do you want to submit your PAN application document. So हम यहाँ पे पूरी तरह से पेपरलेस तरीके से अपने पेन को करेक्शन करने वाले हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन को चूज कर लेना है। देन नीचे आप लोगों को यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्या आपको फिजिकल PAN card की रिक्वायरमेंट है, तो यहाँ पे आप लोगों को यस कर देना है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो टिक है पहले से यस में। ओके, और इसके बाद नीचे आप लोगों को आप लोगों का PAN card नंबर देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। इसके बाद नीचे आप लोगों को यहाँ पे Aadhaar number only for individual का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो यहाँ पे एक टिक करने का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इस पे आप लोगों को सिंपली टिक करना है। देन नीचे आप लोगों को यहाँ पे अपने आधार कार्ड का चार डिजिट भरना होगा, यहाँ पे आप लोग स्पेस देख पा रहे होगे। इसके जस्ट नीचे गाइस आप लोग से पूछा जा रहा है कि आप लोगों के आधार कार्ड में जो भी फोटोग्राफ है, मतलब कि जो photo आप लोगों के आधार कार्ड में है वही photo जो है आप लोगों के PAN card में प्रिंट होगा, आप एग्री हैं या नहीं है आप लोग से यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों को सिंपली यस कर देना है। देन यहाँ पे आप लोगों को E I D number only for individual, तो आपने इंडिविजुअल को सिलेक्ट किया है तो आप लोगों को यहाँ पे टिक कर देना है। यहाँ पे आप लोगों को good and services tax number देखने को मिल रहा होगा, जिसे आप लोगों को यहाँ पे छोड़ देना है, इसे भरने की जरूरत नहीं है। इसके जस्ट नीचे गाइस आप लोगों को यहाँ पे full name of the applicant देखने को मिल रहा होगा। सो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, सिंपली टिक कर देना है। देन यहाँ पे आप लोगों के Name में अगर करेक्शन की ज़रूरत है, अगर आपको Name को करेक्ट करना है, आपका Name गलत है आपके PAN card में, तो यहाँ पे आप लोगों को सही Name इंटर कर देना है, जो भी आपका Name है, जैसे कि लास्ट Name, यहाँ पे first name and middle name. अगर आपको करेक्ट करना है तो यहाँ पे आप करेक्ट नाम डाल दीजिएगा, अगर यहाँ पे गलत मेंशन किया गया है तो। ओके, सो यहाँ पे आप लोग करेक्ट कर दीजिए और जो भी आप यहाँ पे नाम लिखेंगे वही आप लोगों का यहाँ पे प्रिंट होगा। तो प्रिंट कौन सा Name होगा यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। देन यहाँ पे अगर आपको अपने Date of birth में करेक्शन करना है तो यहाँ पे आप लोगों को एक टिक करने का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इस पर आप लोगों को सिंपली टिक करना है। देन यहाँ पे आप लोगों को करेक्ट अपना Date of birth डालना होगा। अगर ये गलत है, यहाँ पे गलत मेंशन किया गया है, अगर आपके PAN card में गलत है तो यहाँ पे आप लोगों को सही से इंटर करना होगा। और इसके जस्ट नीचे आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा Gender का ऑप्शन, तो यहाँ पे सिंपली आप लोगों को टिक करना है सबसे पहले। देन अगर आपका Gender भी गलत है आपके PAN card में, देन आप लोगों को यहाँ पे सही Gender चूज करना होगा। नीचे अगर आपका photo मिसमैच है या signature मिसमैच है तो इसमें टिक लगा होगा।
तो आप यहाँ से चेंज कर पाएंगे। डिटेल्स ऑफ पेरेंट्स का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। अगर आप जो है पेरेंट्स के डिटेल्स को चेंज करना चाहते हो तो इस सिंपली आप लोगों को इसके ऊपर टिक करना है। देन आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपके फादर नेम का लास्ट नेम, ठीक है, आपके फादर का जो लास्ट नेम है जैसे कि सरनेम है जो आप लोगों को सबसे पहले इंटर करना है। देन यहाँ पे आप लोगों को फर्स्ट नेम इंटर करना है, देन यहाँ पे मिडिल नेम इंटर करना है। आप लोगों को यहाँ पे करेक्ट नेम इंटर करना है अगर आपके pan card में गलत है तो। ओके, यहाँ पे आप लोगों को करेक्ट नेम इंटर करना होगा, जो भी है लास्ट नेम, फर्स्ट नेम और मिडिल नेम। इसके बाद मदर नेम ऑप्शनल है, अगर आप भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप लोग अपने pan card में किसका नेम प्रिंट करवाना चाहते हैं, फादर का नेम या फिर मदर का नेम, तो आप लोगों को यहाँ पे सिंपली टिक करना होगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारे केस में फादर का नेम हम यहाँ पे प्रिंट करवाना चाहते हैं, सो यहाँ पे फादर के नेम में हमने टिक कर दिया है। देन यहाँ पे आप लोगों को एक नेक्स्ट का बटन देखने को मिल रहा होगा, इसके ऊपर आप लोगों को सिंपली क्लिक कर देना है। फॉर्म को आप जैसे ही नेक्स्ट करेंगे आप देखेंगे कि आप लोगों का जो पर्सनल डिटेल है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद कॉन्टैक्ट एंड अदर डिटेल आप लोगों को भरना होगा। आप लोग नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे गाइस एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन में नीचे आप लोगों को आ जाना है। अगर आप जो है अपने एड्रेस को अपडेट करना चाहते हो, अगर आप जो है कोई अदर एड्रेस यहाँ पे अपडेट करना चाहते हो, आपका एड्रेस गलत है, देन आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों को एक टिक करने का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इसके ऊपर आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो अदर एड्रेस डालने का ऑप्शन जो है आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप जो है एक एक करके जो जो डिटेल यहाँ पे मांगा गया है आप लोगों को भरना होगा, जैसे कि नेम ऑफ द ऑफिस, अगर आप ऑफिस का एड्रेस देना चाहते हो आप लोग यहाँ पे भर सकते हैं। Flat, room, door and block number आप डाल देंगे यहाँ पे। यहाँ पे प्रीमाइसेस, बिल्डिंग एंड विलेज का नेम डाल देंगे। Road, street, lane and post office आप लोगों को यहाँ पे भरना होगा। देन यहाँ पे एरिया, लोकेलिटी यहाँ आप लोगों को भरना होगा। देन यहाँ पे टाउन, सिटी, डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे आप लोगों से पूछा जा रहा है, तो आप लोगों को डाल देना है अपने एड्रेस का जो भी आप लोगों का सिटी, डिस्ट्रिक्ट आ रहा है। इसके बाद कंट्री आप लोगों को सिलेक्ट करना है। कंट्री आप लोगों को यहाँ पे इंडिया सिलेक्ट कर लेना है। इसके जस्ट नीचे आप लोगों को यूनियन टेरिटरी या फिर स्टेट आप लोगों को सिलेक्ट करना होगा। देन पिन कोड डालना है। जिप कोड अगर आपको पता है तो आप डाल सकते हो, अदरवाइज आप जो है इसे छोड़ सकते हो। पिन कोड डालना यहाँ पे मैंडेटरी होगा। ओके, सो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देन यहाँ पे telephone number, email ID details यहाँ पे मांगा जा रहा है, तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पे टिक करना है। सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे एक सेक्शन देखने को मिल रहा होगा कंट्री कोड का, तो यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को इंडिया टाइप करना होगा, तो आप लोगों को यहाँ पे कंट्री कोड देखने को मिल जाएगा। आप लोगों को सिंपली सिलेक्ट कर लेना है उसे। यहाँ पे आप लोगों को आप लोगों का नंबर देखने को मिलेगा। यहाँ पे ईमेल आईडी जो कि ब्लर आप लोग देख पा रहे होगे, यहाँ पे ऑटोमेटिक ये सारे जो हैं फिलअप होंगे, आप लोगों को फिल करने की जरूरत नहीं होगी। आप लोग से पूछा जा रहा है कि क्या आपके पास एक से अधिक pan card है या pan card नंबर है, अगर है तो आप लोगों को यहाँ पे मेंशन करना होगा। अगर आपके पास एक ही है, आपके पास एक से अधिक pan card नंबर नहीं है, देन आप लोगों को इसे जो है छोड़ देना है, आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है।
जिसके पास गलती से दो pan card होते हैं उसके लिए यहाँ पे जो है ये ऑप्शन रहता है। आप लोगों को सिंपली नीचे दिख रहे नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। जैसे ही गाइस आप नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे, आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि कॉन्टैक्ट एंड अदर डिटेल जो है यहाँ पे टिक लग चुका है, राइट का निशान यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो सेक्शन है जिसपे आप आ चुके हैं डॉक्यूमेंट डिटेल्स का, इस पेज में आप लोगों को जो है अपना डॉक्यूमेंट डिटेल देना होगा, डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। लेकिन इससे पहले आप लोगों ने जो भी डिटेल अभी तक भरा है उसे आप लोगों को सेव करना है। सो सेव ड्राफ्ट के ऑप्शन पे आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा your detail are successfully saved. Okay, नीचे आप लोगों को मैं बता देता हूँ क्या क्या भरना है। सो यहाँ पे आप लोगों को कुछ भी नहीं भरना है, ये सारे आधार कार्ड के थ्रू आप लोगों का जो भी प्रूफ है वो ले लिया गया है। ओके, जैसे कि प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी आप लोगों के आधार कार्ड के थ्रू ले लिया गया है, प्रूफ ऑफ Address ले लिया गया है, proof of date of birth ले लिया गया है। लेकिन जस्ट नीचे आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा प्रूफ ऑफ पेन का ऑप्शन। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, सिंपली क्लिक करना है। देन आप लोगों को यहाँ पे copy of a PAN card, मतलब अपने pan card का एक कॉपी आप लोगों को यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे फर्स्ट में ही आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा कॉपी ऑफ pan card का, इस पर आप लोगों को सिंपली क्लिक कर देना है। रेशन देखने को मिल रहा होगा जिसे भरना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप नहीं भरेंगे तो आप इसे जो है सबमिट नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को अपना Name यहाँ पे इंटर करना होगा। देन आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे आप लोगों को हिम सेल्फ हर सेल्फ का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा फर्स्ट वाला, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। देन आप लोगों से पूछा जा रहा है कि आप कितने डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं यहाँ पे, तो आप लोगों को यहाँ पे दो डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, एक है आधार कार्ड और एक है pan card की कॉपी। ओके, सो यहाँ पे आप लोगों को दो लिख देना है। सिंपली मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पे सिंपली आप लोगों को दो इंटर कर देना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो कि मैंने दो इंटर कर दिया है। देन यहाँ पे आप लोगों को प्लेस डालना होगा। ओके, प्लेस डालने के बाद आप लोगों को यहाँ पे डेट देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे नीचे आप लोगों को सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, सिंपली सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।